नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख आपकी 23 मार्च 2023 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं, एक एक करके सभी की बात करते हैं। लास्ट में कुछ करंट अफेयर की बात भी करेंगे। सबसे पहली अपडेट, aaganwadi के बावन हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू। प्रदेश में aaganwadi कार्यकर्त्री, मिनी aaganwadi कार्यकर्त्री और सहायिकाओं के रिक्त पद हैं टोटल बावन हजार। इन पर मानदेय के आधार पर ऑनलाइन भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस बारे में चयन प्रक्रिया को फिर से निर्धारण किया गया है और अब चयन के लिए पात्रता की आयु सीमा 21 साल से 45 साल के बीच को खत्म करके नई आयु सीमा 21 से 35 वर्ष के बीच तय की गई है। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो हाई स्कूल के बजाय इंटर जो है वो तय की गई है। और इस बारे में बाल विकास और पुष्टाहार विभाग की सचिव जो हैं अनामिका सिंह, उन्होंने संशोधित जो शासनादेश है वो जारी भी कर दिया है। और इसमें यह कहा गया है कि अभ्यर्थनी की आयु के संबंध में चयन के लिए हाई स्कूल की अंक तालिका और प्रमाण पत्र पर जो भी अंकित जन्मतिथि होगी वही जो है वो मान्य होगी। बासठ साल की उम्र पूरी होने के बाद उनकी मानदेय आधारित सेवा स्वतः समाप्त हो जाएगी। अगली अपडेट, एडेड कॉलेजों में 2707 प्रधानाचार्यों की भर्ती जल्द होगी। लखनऊ से न्यूज है और अध्याचन इसको लेकर के भेजने जा रही है और माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की ओर से चयन नियुक्ति की कवायद ऑलरेडी शुरू भी हो गई है। साइड में उन-, 1900 पदों की रद्द हुई भर्ती परीक्षा फिर से होगी। यहाँ पर काफी समय से इंतजार किया जा रहा है इस भर्ती का, जिसका नाम है ग्राम विकास या ग्राम पंचायत अधिकारी और vdo इसको कहते हैं। अब इसके हम क्वेश्चन भी आपको याद होगा तो करा रहे थे। तो ये परीक्षा एक्चुअल में कैंसिल हो गई थी, इसको पुनः कराने को लेकर के काफी समय से इंतजार करा रहे हैं। केवल इसमें इतना लिखा है कि शासन से इसे जल्द ही हरी झंडी मिलने की संभावना है। अनुमति मिलते ही परीक्षा कार्यक्रम जारी होगा। पदों के लिए करीब 14 लाख लोगों ने आवेदन कर रखा है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 2018 में ग्राम पंचायत अधिकारी के पंद्रह सौ सत्तावन और ग्राम विकास अधिकारी के तीन सौ बासठ और पर्यवेक्षक के चौसठ पदों के साथ कुल उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए आवेदन इसमें मांगा था। दिसंबर 2018 में परीक्षा हुई थी। दिसंबर 2019 में इसका परिणाम भी जारी कर दिया गया था और परीक्षा परिणाम जारी होने के साथ ही इसमें धांधली की कई शिकायतें जो है वो आई थी। इसलिए मार्च 2020 में पूरे मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित कर दी गई थी। बाद में इसे पूरी तरीके से कैंसिल भी कर दिया गया था। इंटरव्यू के बाद भी खाली रह जाएंगे एनेस्थेटिस्ट के तिरासी प्रतिशत पद। कई अन्य पदों के लिए भी आज से शुरू होंगे साक्षात्कार। अप्रैल में परिणाम की उम्मीद है। प्रयागराज से न्यूज है। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए प्रदर्शन किया, वो भी यहाँ पर साइड में बताया गया है। सीयूईटी पीजी के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। जो भी पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, दाखिला लेना चाहते हैं, उनके लिए खबर है। संयुक्त प्रवेश परीक्षा सीयूईटी पीजी 2023 के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। 19 अप्रैल तक आवेदन आप इसमें कर सकते हैं।
यूपीपीएससी में कई पदों के लिए साक्षात्कार आज से देखने को मिलेगा। 23 से 28 मार्च तक साक्षात्कार होगा। दो पालियों में साक्षात्कार होगा, जिसमें पोस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर के, यूनानी कॉलेज में लेक्चरार के, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी विभाग में असिस्टेंट डायरेक्टर के पाँच पद, चिकित्सा अधिकारी के चार सौ छिहत्तर पद, इस तरीके से अलग अलग और भी बहुत सारे पद इसमें दिए गए हैं। अगली अपडेट, शिक्षक भर्ती घोटाले का आरोपी गिरफ्तार। सिक्स नाइन हजार शिक्षक भर्ती में घोटाले का एक आरोपी है, तीन साल से एसटीएफ के रडार पर था, उसी को लेकर बात की गई है। प्रोफेशनल कोर्स में प्रवेश के लिए आवेदन अप्रैल से, यहाँ पर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय को लेकर के बात की गई है। पांच दिनों में जांची सवा करोड़ से अधिक कॉपियां, यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर के बात की गई है। एक अप्रैल से शुरू होगा यूपी बोर्ड का नया सत्र। कोविड काल के दौरान पाठ्यक्रम में कटौती भी खत्म होगी, वाराणसी से न्यूज है। केंद्रीय विद्यालयों में पहली कक्षा में दाखिले की दौड़ सत्ताईस से देखने को मिलेगी, यहाँ पर उसी को लेकर बात की गई है। कक्षा एक में बच्चे सीखेंगे भाषा, साक्षरता, कौशल और रचनात्मक गतिविधि। बेसिक शिक्षा विभाग ने इसके लिए जारी किया स्कूल रेडीनेस गतिविधि कैलेंडर, लखनऊ से न्यूज है। सेकंड लास्ट अपडेट, चार वर्ष घर में वनडे सीरीज हारी भारतीय टीम, दो एक से जो है ऑस्ट्रेलिया जीत गई है। और ये आपकी जो सीरीज चल रही थी ये आपकी मास्टर कार्ड सीरीज चल रही थी। और लास्ट अपडेट इस वीडियो की, वीडियो पसंद आए लाइक भी करते रहिएगा। पांच अक्टूबर से हो सकता है वनडे विश्व कप का आगाज, अहमदाबाद में उन्नीस नवंबर को फाइनल मैच की उम्मीद है। और दो हज़ार ग्यारह में इससे पहले आपका वनडे मैच खेला गया था, यहाँ पर मेजबानी भारत ने की थी और इस बार आपका भारत फिर से करेगा मेजबानी। आपको याद होगा तो दो हज़ार ग्यारह वाला वर्ल्ड कप महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई में भारत जीती थी, याद होगा। तो देखते हैं अब क्या होगा, इस बार कौन जीतता है। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अवश्य ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।